नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सर्दी का सीज़न शुरू होने वाला है और इस सर्दी के सीज़न के शुरू होने से पहले मैं आपको एक ऐसी दवाई के बारे में बताना चाहता हूं जिसे आप इस सर्दी के मौसम में इस्तेमाल कर अपनी स्किन को स्वस्थ रख सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जिनकी स्किन में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस की समस्या है, जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सूखी होती है और उस सूखी स्किन के कारण ठंड का सीजन शुरू होते ही उनके हाथों की उंगलियों में जगह-जगह से स्किन जो है वो निकलने लगती है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके हाथों के तलुओं में दरारें पड़ने लगती है, हाथ फटने लगते हैं। या बहुत सारे लोग आप देखेंगे कि थोड़ी देर भी बाहर यदि निकलेंगे तो बाहर की हवा से इतनी ज़्यादा ड्राइनेस उनके शरीर में आ जाएगी कि चेहरे में जगह-जगह सामान्य भाषा में बोलते हैं तिड़ने लगता है, या फिर वो तिड़ना जब बढ़ जाता है तो जगह-जगह से फटने लगते हैं और फिर आगे जाकर यदि ये फटना बढ़ता रहता है तो फिर खून भी निकलने लगता है, जिसके कारण इन दरारों में दर्द होने लगता है। तो इन सभी चीज़ों के लिए और ख़ासकर ठंड के मौसम में होने वाली स्किन डिसीज़ के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। दोस्तों, इस मेडिसिन का नाम है पेट्रोलियम। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये petroleum 30 पोटेंसी में है और यहाँ पर मेरे पास एक ऑइंटमेंट है, ये है petroleum ointment. यहाँ पर आप कंपनी पर मत जाइएगा, आप चाहे एस बी एल का लीजिए, बेक्सन का लीजिए, न्यू लाइफ का लीजिए या किसी भी कंपनी का पेट्रोलियम यदि आप लेते हैं तो वो सेम यही काम करेगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वैसे तो पेट्रोलियम के बहुत सारे उपयोग होते हैं, परंतु यहाँ पर मैं आपको स्पेशली स्किन का उपयोग बता रहा हूँ क्योंकि ठंड के मौसम में ये मेडिसिन दोस्तों बहुत ज़्यादा काम आती है। ठंड के मौसम में आने वाले स्किन के मरीजों में से 10 में से 8 मरीजों को यही मेडिसिन और यही ऑइंटमेंट देना पड़ता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं ठंड के मौसम में। जनरली दोस्तों आप देखिएगा ठंड के मौसम में आपको एक विशेष तरह के मरीज मिलेंगे जिन्हें शरीर में कई सारी जगहों पर छोटी-छोटी फुंसियाँ होंगी। उन फुंसियों की विशेषता ये रहेगी कि उन फुंसियों में से पानी जैसा सिक्रेशन जो है निकलेगा। अधिकतर ऐसे लोगों को जब आप देखेंगे तो ये छोटी-छोटी पानी भरी फुंसियाँ या तो यहाँ पर पाई जाती है या ये उंगलियों के ये जो जोड़ होते हैं यहाँ पर पाई जाती है। मतलब इनको उंगलियों के जोड़ों में फुंसियाँ दिखेगी या ये छोटी फुंसियाँ कानों के पीछे दिखेगी या हाथ पर पाई जाएगी, परंतु इन फुंसियों की विशेषता रहेगी कि इनमें ना किसी प्रकार का ब्लड रहेगा, ना किसी प्रकार की कील निकलेगी, ना वहां से पस निकलेगा, केवल और केवल इसमें से पानी जैसा सिक्रेशन निकलेगा। और सबसे बड़ी विशेषता इसकी ये होती है कि जैसे जैसे वातावरण में ठंडक बढ़ती जाती है लोगों को ये फुंसी होने की समस्या आती है, पर यदि वातावरण में किसी भी कारण से वापस से गर्मी आती है ये फुंसियाँ ठीक हो जाती है।
मतलब ऐसी स्किन डिसीज और ऐसी फुंसियाँ जो ठंडी आते ही बढ़ने लगे, ठंड जैसे जैसे मिले उस फुंसियों की संख्या में या उनकी जो जितनी भी उनकी इंटेंसिटी है उसमें बढ़ोतरी हो, तो ये समझ लीजिए कि वहाँ पर petroleum देना है। साथ ही साथ गर्मी में उससे पूरी तरह से आराम आ जाता हो, गर्मी आने पर फुंसियाँ पूरी गायब हो जाती हो, तो ये petroleum को देने की निशानी है। ऐसी कंडीशन में petroleum 30 पोटेंसी में चार चार बूंदे सुबह दोपहर रात साथ में लगाने के लिए आप petroleum ointment यूज कीजिए, मरीज पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। दूसरा, बहुत सारे लोगों को दोस्तों ठंड के मौसम में dry eczema की शिकायत हो जाती है। एकदम सूखा एक्जिमा जिसमें खुजली चलती रहती है और लक्षण वही होते हैं कि ठंड आने पर बढ़ जाना, गर्मी आने पर कम हो जाना, तो यहाँ पर भी हम जो है दोस्तों petroleum का यूज़ करते हैं। तीसरा, आप देखेंगे कि ठंड के मौसम आने में बहुत सारे लोगों को हाथ की उंगलियां, हथेलियां, पाँव की हथेलियां और खासकर एड़ी फटने की शिकायत शुरू हो जाती है। ऐसे लोग तरह तरह के ऑइंटमेंट यूज़ करते रहते हैं, वैसलीन लगाते हैं, ग्लिसरीन लगाते हैं और भी कई सारे क्रीम का यूज़ करते हैं, परंतु उन्हें राहत मिलती है कुछ देर के लिए, क्योंकि अंदर से दोस्तों आपके अंदर जो कमी होती है उसे petroleum 30 में जब आप मेडिसिन के रूप में लेते हैं तो वो पूरी हो जाती है। तो जब आप इस मेडिसिन का कुछ समय तक चार चार बूंद सुबह दोपहर रात जीभ पर डालते रहते हैं, साथ में आप petroleum ointment लगाते हैं, तो जो आपकी स्किन का फटने की बीमारी आपको हो रही है ये होना बंद हो जाती है। हम इस मेडिसिन को पाल्मो प्लांटर सोराइसिस में भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिसमें स्किन ड्राई होने के कारण जो है दोस्तों हाथ और पाँव की तलुए और हथेलियाँ इतनी ज़्यादा फट जाती है कि उसके कारण वहाँ से खून निकलने लगता है, असहनीय दर्द होने लगता है। उस कंडीशन को भी petroleum ointment और petroleum मेडिसिन देने से दोस्तों वो ठीक हो जाती है। तो ध्यान रखिएगा, ठंड के मौसम में होने वाली स्किन डिसीज, चाहे वो dry eczema हो, चाहे पाल्मोप्लांटा सोराइसिस हो, चाहे छोटी छोटी फुंसियाँ हो रही हो, या चाहे दोस्तों स्किन में जगह जगह से दरारें निकल रही हो, इन सब में यदि ये लक्षण पाया जाता है कि ठंड आने पर ये सब चीज़ें बढ़ रही है, गर्मी आने पर ये ठीक हो जाती है, तो वहाँ पर आपको petroleum मेडिसिन और petroleum ointment का यूज़ करना है। हमारे बहुत सारे मित्र ऐसे हैं जो ये शिकायत करते रहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं, उसके बाद भी हमारी स्किन लगातार ड्राई बनी रहती है। dry skin के कुछ बहुत बड़े बड़े नुकसान ये है कि dry skin वाला व्यक्ति अपनी समय से ज़्यादा बूढ़ा दिखने लगता है, उसकी आंखों के नीचे बहुत बड़ी बड़ी झुर्रियाँ पाई जाती हैं, स्किन जो होती है वो बहुत ज़्यादा ड्राई होने के कारण बहुत बेकार सी दिखती है, उसमें एक ग्लो नहीं आता। तो ऐसी कंडीशन में आप क्या कीजिए कि आप जो भी अच्छी कंपनी का एक मॉइस्चराइजर क्रीम यूज़ कर रहे हैं वो करते करते रहिए। साथ में आप ये उन लोगों के लिए जिनके dry skin है और कोई बीमारी दूसरी नहीं है, उसको आपको मतलब उन मरीजों को petroleum 30 पोटेंसी में चार बूंद डेली एक बार सुबह सुबह जीभ पर डालना है, डेली एक बार, केवल पाँच से सात दिनों तक करके आप छोड़ दीजिए। आपके शरीर के अंदर से यदि कोई ऐसा फैक्टर होगा जो आपकी स्किन को ड्राई रख रहा है दोस्तों, तो वो ठीक हो जाएगा।
आपकी स्किन की ड्राइनेस दूर होकर के अब जो आप पानी पिएंगे वो आपकी बॉडी में मॉइस्चर लाने का काम करेगा। आपकी बॉडी भी दूसरे लोगों की तरह जो है नमी युक्त दिखने लगेगी। तो petroleum 30 आप ऐसी जगह पर यूज़ कर सकते हैं। वैसे इस दवा के बहुत सारे यूज़ होते हैं, खांसी में भी बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, खासकर यदि किसी व्यक्ति को दिन में नहीं चलती, केवल रात में खांसी चलती हो। इसका यूज़ लूज मोशन के लिए भी होता है, यदि किसी व्यक्ति को ऐसे दस्त हो जो केवल दिन में लगते हो, रात में नहीं लगते हो। इसका यूज़ जो होता है दोस्तों, जो समुद्री यात्रा करते हैं या बस ट्रेन कार में सफ़र करते हैं, जी मचलाता है, कोकुलस इंडिकस की तरह इसका यूज़ होता है। इसके और भी कई सारे यूज़ है, परंतु ठंड का सीजन जो आने वाला है उसमें सबसे ज़्यादा ये यूज़ होता है, वो मैंने आपको बताया फुंसियों को ठीक करने के लिए जो पानी छोड़ती है। दूसरा, अच्छा ऐसी फुंसियाँ जो ये हाथ के जोड़ों पर होती, कान के पीछे होती है और बहुत सारे जेंट्स को भी और महिला को भी प्राइवेट पार्ट के आसपास भी होती है। तो अभी ठंड के मौसम में यदि आपको या आपके किसी मित्र वगैरह को इस प्रकार की फुंसियाँ आपके प्राइवेट पार्ट के आसपास हो, खासकर पुरुषों में यदि स्क्रोटम पर हो जिसमें खुजली चलती है और पानी जैसा निकलता रहता है, किसी प्रकार का पस नहीं निकलता और किसी प्रकार का ब्लड नहीं निकलता, केवल पानी जैसा निकलता है, ठंड में फुंसियाँ बढ़ जाती है, गर्मी में ख़त्म हो जाती है, तो आप अपने प्राइवेट पार्ट्स के आसपास की इस प्रकार की फुंसियों को ख़त्म करने के लिए भी petroleum 30 दिन में तीन बार चार चार बूंद लीजिए। Petroleum ointment आप लोकल एप्लीकेशन की तरह यूज़ कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट देगा। तो ठंड के सीजन आने से पहले इस मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी देना बहुत जरूरी था, क्योंकि बहुत ज़्यादा यूजेबल ये मेडिसिन है। तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।